हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही प्राउड की बात बताने वाला हूँ और वो है इस Fully Electric Tricycle के बारे में, जो कि हमारे भारत सरकार द्वारा देश के सभी दिव्यांग नागरिकों तक एकदम मुफ्त में वितरित किया जाना है। तो ये यहाँ पर मेरे गांव से लगभग 4-5 किलोमीटर दूर के ये दो भैया हैं जिनको हाल ही में ये Electric tricycle मिला है। इनके tricycle में कुछ छोटा-मोटा कनेक्शन से रिलेटेड प्रॉब्लम था, इसलिए ये मेरे पास आए थे और अभी ये Electric tricycle काफ़ी अच्छे से चल रहा है। तो अभी हम इनसे बात करके इसके बारे में सारी जानकारी लेंगे, लेकिन सबसे पहले ये भैया आपको tricycle चला करके दिखाएंगे। तो आप देखिए कि tricycle कैसे चलता है, उसके बाद हम देखेंगे कि इसमें क्या-क्या पार्ट्स लगे हैं और उसको कैसे-कैसे यूज करना रहता है। और फिर हम ये भी देखेंगे कि इससे हमें कितना स्पीड मिलता है, कितना माइलेज ये एक चार्ज में दे देता है और कितना मैक्सिमम वेट ये अपने साथ कैरी कर सकता है। और सबसे अंत में बात करेंगे कि अगर आप भी इसके ज़रूरतमंद हैं तो आपको ये Electric tricycle कैसे प्राप्त करना है। तो ये यहाँ पर साइकिल स्टार्ट हो चुका है और आप देखिए कितना आसानी से ये tricycle चल रहा है। कोई भी इसमें मशक्क़त करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है। जितना ज़्यादा एक्सीलरेटर घुमाया जाएगा उतना स्पीड ये tricycle भागता है। तो काफ़ी ईजिली भैया इसको चला पा रहे हैं। साथ ही ये आप देखिए रास्ते में आपको जितने भी चढ़ाई मिलेंगे ये tricycle काफ़ी ईजिली उसको पार कर लेता है। तो अभी आपने देखा कि कितने बेहतरीन तरीके से ये Electric tricycle चल रहा है। और अब आप देखिए कि इसमें और भी कितने अच्छे-अच्छे फंक्शंस दिए गए हैं और वो कैसे-कैसे काम करता है। तो सबसे पहले मोटर की बात करें तो इसमें 24 वोल्ट 250 वाट का हब मोटर लगा हुआ है, जो कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। तो ये मोटर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इसमें दे दे रहा है और क्योंकि ये 24 वोल्ट 250 वाट का है तो इसमें हमें लगभग 25 से 30 का स्पीड मिल जाता है। और इसके फ्रंट साइड की तरफ देखें तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे फंक्शंस दिए गए हैं। तो अभी मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। ये जो आप की स्विच देख रहे हैं ये हमारा मेन ऑन ऑफ के काम आता है। तो एक बार हम इसको घुमा देंगे तो हमारा Electric cycle पूरा ऑन हो जाता है। यहाँ पर इसके थ्रॉटल में ही बैटरी लेवल इंडिकेटर दिखाया गया है, जिससे आपको पता चलेगा कि बैटरी कितना चार्ज है और कितना लो हुआ है। इसके ठीक बगल में जो ये आप देख रहे हैं ये हमारा थ्रॉटल है, जिसके थ्रू आप इसको जितना रोटेट करेंगे उतना ये tricycle स्पीड में चलेगा। तो इसके ठीक बगल में आप जो ये रेड कलर का स्विच देख रहे हैं तो इसमें एफ़ और आर का मार्किंग है। जब आप इसे एफ़ पर क्लिक करके चलाएंगे तो हमारा ये Electric tricycle फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगा और जब आप इसे आर में करके थ्रॉटल को घुमाएंगे तो हमारा ये Electric tricycle रिवर्स में भी चलता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है इसकी। उसके बाद हम लेफ़्ट साइड की तरफ देखें तो यहाँ पर जो पहला स्विच है ये अगर हम ऊपर की साइड प्रेस कर दे तो इसमें जो ये लाइट लगा हुआ है वो ग्लो कर जाता है। तो आपको नाइट में काफ़ी अच्छा लाइट परफॉर्मेंस मिल जाएगा इसका और रात में भी आप इसे काफ़ी इजीली राइड कर पाएंगे। फिर इसको वापस से प्रेस करने पर लाइट ऑफ हो जाएगा। अब आप यहाँ पर जो ये लेफ़्ट राइट एरो देख रहे हैं तो ये इंडिकेटर का है। जब आप इसको लेफ़्ट में करेंगे तो हमारा लेफ़्ट साइड का इंडिकेटर जल जाता है और फिर राइट में करने पर राइट का इंडिकेटर जलेगा। उसके ठीक नीचे आप जो ये रेड स्विच देख रहे हैं तो ये हॉर्न का स्विच है। तो जैसे ही हम इसको प्रेस करेंगे तो इसके आगे काफ़ी पावरफुल हॉर्न लगाया गया है। तो इसको प्रेस करने पर ये हमारा हॉर्न चलेगा। तो ये आप देखिए, इसमें एकदम बाइक की तरह सभी फंक्शंस दिए गए हैं। तो ये काफ़ी सेफ्टी भी प्रोवाइड कर देता है इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पर ऑटो कट ब्रेक सिस्टम भी लगाया गया है। तो जब भी आप ब्रेक्स अप्लाई करेंगे तो आपका व्हील तो रुकेगा ही, साथ ही जो हमारा मोटर है वो बंद हो जाएगा और उस टाइम ये थ्रॉटल बिल्कुल भी वर्क नहीं करेगा। तो ये भी एक काफ़ी अच्छा सेफ्टी इसमें दिया गया है। और ब्रेकिंग के लिए यहाँ पर पीछे साइड डिस्क ब्रेक लगाया गया है, तो काफ़ी एकदम क्विकली हमारा ब्रेक्स भी अप्लाई होगा। और आगे साइड जो नॉर्मल ब्रेक्स होते हैं वो, तो इसमें दो ब्रेक्स लगे हैं, उस साइड ब्रेक नहीं है, बाकी इन दोनों टायर्स में ब्रेक है। उसके बाद यहाँ पर एक ब्रेक यहाँ भी दिया गया है, जो कि जब भी आप इस Electric tricycle को कहीं पे स्टैंड करते हैं और ये ढलान में खड़ा हो तो लुढ़कने का डर है, तो इसको आप लगा देंगे तो एकदम एक जगह पर स्थिर रहेगा। उसके बाद यहाँ पर एक लॉक भी लगाया गया है, जो कि एक नॉर्मल लॉक ही है। ये जो आप देख रहे हैं नॉर्मल बाईसाइकिल में लगने वाला लॉक है, तो इसको आप लॉक करके साइकिल को एकदम सेफ रख सकते हैं। उसके बाद वायरिंग की तरफ देखें तो वायरिंग भी इसमें काफ़ी अच्छे से की गई है। जितने भी वायर्स हैं वो सभी ये जो आप पाइप देख रहे हैं इसके थ्रू हमारा जो ये सीट है उसके नीचे Battery है, तो उसमें सारा वायर्स कनेक्ट होता है। तो अभी मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। तो यहाँ पर सीट के जस्ट नीचे इसका कंट्रोलर का सारा वायरिंग है। तो ये रहा इसका main controller, brushless DC motor controller with reverse system. तो इसमें आप इनपुट वोल्टेज देखिए 24 वोल्ट है और बाकी स्पेसिफिकेशंस भी आप काफ़ी अच्छे से देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पर इसका सारा कनेक्शन किया गया है इस कंट्रोलर से और बाकी जो कनेक्शन है वो हमारा इस Battery के बॉक्स के अंदर है। तो ये रहा इसका Battery का बॉक्स जिसमें बाकी कनेक्शंस गए हैं। इससे पहले ये जो आप की स्विच देख रहे हैं तो ये हमारा मेन स्विच है। जब हम इसको ऑफ कर देंगे तो इसका Battery का जो भी आउटपुट है वो बंद हो जाएगा, जिससे हमारा साइकिल कभी भी अनबैलेंस होता है या इमरजेंसी में आपको स्टॉप करना है तो ये स्विच भी आप यूज़ कर सकते हैं। और अभी हम आपको इसे ओपन करके दिखाते हैं। तो ये आप देखिए काफ़ी पावरफुल इसमें Battery लगाया गया है। तो इसमें 12-12 वोल्ट का दो Battery लगा हुआ है जो कि सीरीज में कनेक्टेड है, उससे हमारा 24 वोल्ट का पावर मिलेगा। और यहाँ पर कुछ इसमें रिलेज भी लगाए गए हैं जो कि इंडिकेटर फ्लैशर है और कुछ सेफ्टी रिलेज हैं। और ये इसका लॉक का है। अब इसके ठीक बगल में ये जो आप सॉकेट देख रहे हैं तो ये इसका चार्जिंग सॉकेट है और इसका चार्जर भी है जो कि अभी अवेलेबल नहीं है तो मैं नहीं दिखा सकता हूँ, लेकिन इसमें जैसे ही आप चार्जर को प्लग करेंगे तो इससे चार्जिंग स्टार्ट हो जाती है। तो ये आपने देख लिया, काफ़ी अच्छे तरीके से सभी चीज़ों को अरेंज करके रखा गया है। अगर आप इसके पीछे साइड देखेंगे तो इसमें जो ये रेड कलर का बड़ा सा बॉक्स दिया गया है तो ये दिया गया है कोई भी सामान रखने के लिए।
ये आप देख लीजिए, काफ़ी बड़ा बॉक्स है। इसमें आप कोई भी चीज़ काफ़ी सेफ्टी के साथ रख सकते हैं, वो बारिश से भी बचेगा। तो यहाँ पर आप जो ये पोस्टर देख रहे हैं, इसमें कुछ इसका डिटेल्स है। Central coal field limited CCL द्वारा ये प्रोवाइड किया जा रहा है, जो कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। तो ये आप देख लीजिए, कुछ इस प्रकार का कंप्लीट ये Electric tricycle है। तो जो हमने Electric cycle बनाया है वैसा ही सेम ये भी एकदम वर्क करता है, बस इसमें हब मोटर का यूज़ हुआ है, बाकी सारे फंक्शन सेम है। तो अभी हम इसका एक छोटा सा टेस्ट ड्राइव लेंगे ताकि मैं आपको इसका एक्चुअल परफॉर्मेंस और इसे चलाने में कैसा एक्सपीरियंस मिलता है वो बता सकूं। तो ये Electric tricycle सही में काफ़ी अच्छे से चल रही है और मुझे इसमें सबसे अच्छी बात लगी कि इसमें रिवर्स का भी ऑप्शन दिया गया है। तो अगर चलाने वाले को कभी भी प्रॉब्लम हो तो उसे वापस उतरना नहीं पड़ेगा, वो रिवर्स का ऑप्शन यूज़ करके वापस पीछे की ओर जा सकते हैं। तो अगर मैं आपको इसका ओवरऑल परफॉर्मेंस के बारे में बताऊं तो इसमें 24 वोल्ट 250 वाट का हब मोटर लगा हुआ है, जो कि हमें मैक्सिमम 25 से 30 किलोमीटर का स्पीड आराम से दे देगा, जितना स्पीड हमारा ये 24 वोल्ट Electric cycle देता है उतना। और माइलेज की बात करें तो इसमें काफ़ी बड़ी Battery लगाई गई है, जिसका एम्पियर सामने से देखने में तो पता नहीं चल रहा है, लेकिन साइज़ के हिसाब से मैं अगर बताऊँ तो अप्रॉक्स ये 35 से 40 एच का तो होगा ही, जिससे हमें 45 से 50 किलोमीटर का माइलेज आराम से मिल जाएगा एक बार चार्ज करने पर। और अभी ये भैया बता भी रहे हैं कि इन्होंने Battery को फुल चार्ज करने के बाद साइकिल को लगभग 10 किलोमीटर तक चलाया है और साइकिल काफ़ी अच्छे से चली है। और अगर हम Battery लेवल इंडिकेटर की तरफ देखें तो अभी भी Battery एकदम फुल दिखा रही है, एक आध स्टेप लो हुआ होगा जो कि साइकिल चलाने वक्त पता चल जाता है। और अब अगर हम इसके वेट कैरिंग कैपेसिटी, मतलब ये Electric tricycle अपने साथ कितना वेट ले जा सकता है उसकी बात करें तो इसमें सेफ लोड कैपेसिटी मेंशन किया गया है 80 केजी तक, लेकिन इसमें 250 वाट का हब मोटर यूज़ हुआ है तो वो मैक्स टू मैक्स आपका एक क्विंटल तक का वेट खींच सकता है। तो इससे ज़्यादा वेट देने पर इसमें कुछ प्रॉब्लम आ सकती है। तो इस Electric tricycle को ज़रूरतमंदों के हिसाब से काफ़ी बेहतरीन तरीके से डिज़ाइन किया गया है ताकि उन्हें इसे चलाने में किसी प्रकार की समस्या ना आए। और इस Electric tricycle की अपने आप में ही कई सारी खूबियां भी हैं। तो चलिए अब भैया से जानते हैं कि कैसे उन्हें ये tricycle मिला है, और अगर आप में से भी किसी ज़रूरतमंद को ये tricycle चाहिए तो आपको ये कैसे प्राप्त करना है।
तो अंकल आप बताइए कि इसको प्राप्त करने के लिए आपको क्या-क्या चीज़ें अप्लाई करनी पड़ी है,
नज़दीकी हमारे ब्लॉक हैं, वहाँ पे जाना होगा, अर्थात हमारे समाज कल्याण जिला हैं, बाल विकास परियोजना इटखोरी में भी हैं, वहाँ पे जाएँ और वहीं पे जाके सी डी पी ओ से, समाज कल्याण से, बी डी ओ से संपर्क करें और उसी के ज़रिए से आपकी आपकी सुविधा उपलब्ध हुआ जाएगा।
और ये भी बताइए कि उसके लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होता है।
दिव्यांग प्रमाण पत्र, आधार कार्ड और बी पी एल, ये सब राशन कार्ड, ये सब आवश्यकता पड़ता है और उसमें ऑनलाइन कराना पड़ता है और हमारे समाज कल्याण से ही मिलता है और कोल इंडिया लिमिटेड भारत सरकार के हैं, उसी को ज़रिए हम लोग का दिया जाता है। इसे दिव्यांग भाई बहनों बहुत अच्छा खुश है और कोल इंडिया को बहुत धन्यवाद देता हूँ और भारत सरकार का भी बहुत धन्यवाद देता हूँ।
तो मैं आपको क्लियरली पूरा प्रोसेस बता देता हूँ कि अगर आप दिव्यांग नागरिक हैं तो आपके पास दिव्यांग प्रमाण पत्र, बीपीएल और राशन कार्ड और साथ ही आधार कार्ड होना चाहिए। इसे लेकर आपको जाना है अपने नज़दीकी ब्लॉक में जहाँ पे बीडीओ होते हैं या फिर जिला कल्याण समिति होता है हर ज़िले में, वहाँ पर आपको जाके संपर्क करना है और उन्हें बताना है कि हमें ये Electric tricycle चाहिए। वहाँ वे आपके डॉक्यूमेंट्स को चेक करेंगे और डॉक्यूमेंट सही होने के बाद आपको एक फॉर्म भरवाया जा सकता है या फिर ऑनलाइन भरने के लिए कहा जा सकता है, तो वो आप फॉर्म भर के कंप्लीट कर लीजिएगा। उसके बाद आप उनके कांटेक्ट में रहिएगा और टाइम टू टाइम इसका पता लगाते रहिएगा और फिर कोल इंडिया के थ्रू ये मैन्युफैक्चर होके आता है, तो जैसे ही वहाँ पर ये Electric tricycle अवेलेबल हो जाता है तो आपको उसको वितरित कर दिया जाएगा। तो हम कामना करते हैं कि आपको भी ये Electric tricycle जल्द से जल्द मिल जाए, क्योंकि ये Electric tricycle हमारे सभी दिव्यांग भाई बहनों के लिए काफ़ी मददगार साबित हो सकता है। यहाँ पर अगर आप ध्यान दें कि हमने जो Electric cycle बनाया है वो हमारी कम्युनिटी में काफ़ी कम लोगों द्वारा ही इस्तेमाल किया जाता है, जबकि ये कम प्राइस में आसानी से बन भी जाता है, क्योंकि लोगों के पास फ्यूल से चलने वाले व्हीकल्स का ऑप्शन अभी अवेलेबल है, लेकिन हमारे जो दिव्यांग भाई बहन हैं उनके लिए फ्यूल से चलने वाले व्हीकल्स बनाना काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट है और अगर जो व्हीकल्स बने भी हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा महंगे हैं या फिर उन्हें चलाना हर किसी के बस की बात नहीं है। लेकिन ये Electric tricycle कम खर्च में ही आसानी से तैयार हो जाता है और इसे चलाना भी काफ़ी ज़्यादा आसान है। इसलिए ये Electric tricycle हमारे सभी दिव्यांग नागरिकों के लिए काफ़ी ज़्यादा उपयोगी है, क्योंकि अगर आप ध्यान दें तो उन्हें छोटा से छोटा सफ़र के लिए भी काफ़ी मशक्क़त करके आना जाना पड़ता है, जबकि इस Electric tricycle के थ्रू वे काफ़ी ईजिली लंबा से लंबा सफ़र भी कर सकते हैं, जिससे उन्हें दूसरे पर डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा और साथ ही वे अपना कुछ छोटा मोटा व्यवसाय भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ये Electric tricycle दिव्यांग नागरिकों के लिए एक वरदान से कम नहीं है।
इसलिए मैं सरकार का भी इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, क्योंकि अगर एक आम दिव्यांग नागरिक इसको बनाना चाहे तो उसके लिए इसका पूरा खर्च वहन करना आसान नहीं है, लेकिन भारत सरकार द्वारा ये एकदम मुफ्त में दिया जा रहा है। इसके लिए उन्हें किसी प्रकार का कोई भी पैसा नहीं देना होता है। तो ये काफ़ी अच्छी पहल है भारत सरकार की और हम उनसे यही रिक्वेस्ट करेंगे कि वे जल्द से जल्द इस Electric tricycle का सभी ज़रूरतमंदों तक वितरण कर दें, ताकि वे सभी इसका लाभ उठा पाएँ। तो अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन और ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारा मनोबल बढ़ाने के लिए इसे लाइक और शेयर कर सकते हैं और हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much for watching, bye.